So hey guys, Vinay this side. यहाँ तक हम लोगों ने कर लिया था 28 रूल तक। अब आगे देखते हैं हम, 29th rule है आपका। अब देखो होता क्या है, पहले कोई चीजें समझो। देखो जो आपकी एडवर्ब होती है ना, एडवर्ब बेसिकली एडवर्ब वर्ब को क्वालिफाई करती है, मतलब एडवर्ब लगभग सभी को करती है, सेंटेंस को भी करती है। तो आप ये समझो कि जो एडवर्ब्स होती हैं वो वर्ब को क्वालिफाई करती है। पहले मेरी इस बात को समझो। जैसे कि मैंने आपके आगे एक एग्जांपल दिया, ही वर्क्स ऑनेस्टली। क्या बोला मैंने? मैंने बोला ही वर्क्स ऑनेस्टली। तो आप ये देख लो यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ही वर्क्स मतलब वो काम करता है। अब भाई कैसा काम करता है, मतलब भाई वो ईमानदारी से काम करता है, ठीक है ना। तो ये जो वर्ब है ना, इस वर्ब को क्वालिफाई कौन कर रहा है, इस वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है ऑनेस्टली, जो कि आपका क्या है, एडवर्ब है, ठीक है। जैसे मैंने बोला आपको, जैसे मैंने बोला he runs slowly, he runs slowly, तो आपने बोला रन्स मतलब दौड़ता है, वह दौड़ता है, तो ये तो हो गई वर्ब। अब ये कैसा दौड़ता है, कैसे दौड़ता है भैया, स्लोली, धीरे धीरे दौड़ता है, तो ये आपकी हो गई एडवर्ब। अब एडवर्ब ऑफ मैनर है, फ्रीक्वेंसी है, क्या है, वो सब अभी छोड़ो, वो एडवर्ब में कभी हम देखेंगे जब पढ़ेंगे तो। मगर आप ये समझो इस रूल में जो मैं आपको समझा रहा हूँ कि जो वर्ब को कौन क्वालिफाई करता है, क्या वर्ब को कोई नाउन क्वालिफाई कर सकता है? बिल्कुल गलत। क्या वर्ब को कोई एडजेक्टिव क्वालिफाई कर सकता है? बिल्कुल गलत। भाई वर्ब किससे क्वालिफाई होगा? वर्ब को क्वालिफाई कर सकता है एडवर्ब। ये बात आपको समझ में आ गई बात, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे देखा ही वर्क्स ऑनेस्टली, हमने देखा ही रन स्लोली। अब आप देखो, देखो कुछ कॉपुलर वर्ब्स होती हैं, ठीक है, आप बस इनको याद कर लो, ठीक है। आपको पढ़ाना नहीं है कि स्टेटिव वर्ब्स क्या होती है, कॉपुलर वर्ब्स क्या होती है, सब्जेक्टिव मूड क्या होता है, आपको इतना डेप्थ में जाने की कोई जरूरत नहीं है ना, वो आपसे पेपर में पूछेगा, ठीक है। क्वेश्चंस आ जाते हैं मगर इनके ऊपर, सब्जेक्टिव, प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड के ऊपर भी क्वेश्चन आ जाते हैं, बहुत चीजों के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, मगर वो पूछेगा नहीं है, ठीक है। पूछेगा कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो वो आपको फी, आपको याद रखने हैं, कुछ वर्ब्स याद रखो पहले। फील, जैसे आप फील कर रहे हो, टेस्ट, जीभ से टेस्ट करते हो, आंखों से सी मतलब देखना, देखते हो, अपीयर होना, रिमेन, लुक, ये कुछ ऐसी वर्ब्स हैं जो कि बेसिकली कॉपुलर वर्ब्स हैं। ये सारी वर्ब्स को, ये सारी वर्ब्स किससे क्वालिफाई होंगी? एडवर्ब से नहीं, ये सारी वर्ब अपने साथ लेगी एडजेक्टिव। ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। ऐसे ही कुछ वर्ब्स जो अपने बाद एडजेक्ट, जो अपने बाद एडवर्ब नहीं, वो अपने बाद एडजेक्टिव लेंगी, वो कौन कौन सी है? Some more verbs like be की फॉर्म हो गई, ठीक है ना, बिकम हो गया, टर्न हो गया, गेट हो गया, ग्रो हो गया, कीप हो गया, स्मार्ट हो गया, प्रूव हो गया, ठीक है। जैसे बी की फॉर्म में क्या हो गया, बी की फॉर्म में इज एम आर हो गया। जैसे मैं बोलता हूं she is smart, तो भैया ये इज जो है ये तो बी की फॉर्म है ना, बी की फॉर्म मतलब इज एम आर. तो इस बी की फॉर्म के बाद क्या ये क्या एडवर्ब आ रहा है? नहीं भाई, ये बी की फॉर्म भी अपने बाद एडजेक्टिव लेती है, तभी तो ये जो एडजेक्टिव आ रहा है, तभी तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनता है, ठीक है, क्योंकि ये सब्जेक्ट, सब्जेक्ट आपका शी है जो कि प्रोनाउन है, इस शी को क्वालिफाई कर रहा है स्मार्ट की, भाई वो कैसी है, वो स्मार्ट है, उसकी विशेषता बता रहा है। तो एडजेक्टिव यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन रहा है। समझ रहा हूं मैं क्या कह रहा हूँ?
नहीं भी समझ में आ रहा हो तो मेरी बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि कहीं पे भी आपको feel, taste, seem, appear, remain, look दिख जाए, ठीक है, या फिर be, become, turn, get, grow, keep, make, proof, ये मैंने सब लिख दिया, इससे आगे नहीं है, ठीक है। एक दो छूट गई होगी मगर मैंने सब लिख दिया, जितना हो सकता था सब लिख दिया, इस बुक से देख के, इस बुक से देख के सब बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है, टेंशन मत लो। तो ये सारी वर्ब्स जो हैं वो अपने बाद एडवर्ब नहीं लेंगी, वो एडवर्ब से क्वालिफाई नहीं होंगी, वो एडजेक्टिव से क्वालिफाई होंगी। नॉर्मली वर्ब्स क्वालिफाई होती हैं, वर्ब्स को मॉडिफाई करा जाता है एडवर्ब से, मगर कुछ ऐसी वर्ब एडवर्ब से नहीं, वो अपने बाद एडजेक्टिव लेगी, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे कि हमने बोला ही फील्स बैडली, वो कैसा फील करता है, बैडली, तो भैया हमें एडवर्ब नहीं, ये देखो फील आ रहा है, ये तो एस आ रहा है क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है आपका, प्रोनाउन सिंगुलर है यहाँ पे, ठीक है, सब्जेक्ट सिंगुलर है इसलिए आपने एस लगाया वर्ब में। तो इस बैडली की जगह हमें एडवर्ब नहीं, हमें एडजेक्टिव चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए था बैड, ही फील्स बैड, ठीक है। जैसे हमने बोला ही लुक्स, फिर लुक्स आ गया तो हैंडसमली नहीं हैंडसम, ऐसा पता होना चाहिए, क्या होगा हैंडसम। ध्यान रखना जब आप किसी पर्सन के बारे में जैसे आप बोलो अरे भाई राहुल इज हैंडसम, मतलब जैसे आप बोलते हो ना Sita is beautiful, Geeta is beautiful, कि भाई वो लड़कियों के बारे में आप ब्यूटीफुल लगा के सुंदर बताते हो, ठीक है। लड़कों के लिए तो नहीं कहते आप राहुल इज ब्यूटीफुल, लड़कों के लिए क्या बोलते हो he is handsome, Rahul is handsome, Vinay is handsome. वैसे तो नहीं हूं मगर बता रहा हूं तब भी। तो ध्यान रखना वहां पे हैंडसम का मतलब है कि वो अच्छा दिख रहा है, खूबसूरत है, बढ़िया लग रहा है, क्या ड्रेसिंग सेंस है, मतलब ऐसा, मतलब अच्छा दिख रहा है। एक हैंडसम, जैसे मैं बोलूं fifty lakh rupees, fifty lakh rupees is a handsome amount, तो वहां पे हैंडसम का मतलब हो जाता है बहुत ज्यादा, एक अच्छा अमाउंट है ऐसा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। चलो ये हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, मैंने बोला रिमेन, रिमेन के साथ भी साइलेंटली नहीं, खाली साइलेंट आएगा, आपको बस एडजेक्टिव चाहिए। द टेबल फील्स, फील्स नहीं, फील्स के साथ हार्डली नहीं, क्या होगा हार्ड आएगा। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये आपका रूल नंबर 29 था मेरे भाई, ठीक है। ने, देखो और भी हैं, और भी डाल रखे हैं। द सूप स्मेल्स डिलीशियसली, नहीं भैया स्मेल आ गया तो क्या होगा delicious, delicious. When he heard the news he became, फिर बिकेम आ गया सैडली नहीं सैड। तो ये आप ऐसे याद रखना, बिल्कुल जैसे बुकों में दे रखा है, मैं उन्हीं में से प्रीवियस ईयर में से उठा के ऐसे ही करा रहा हूँ, तो टेंशन मत लेना कि सर कहाँ से करा रहे हैं, ठीक है ना। बुकों में पढ़ोगे मिल जाएगा, बस मैं आपको समझा रहा हूँ कि जो भी ये वीडियोस देखे, ये सीरीज देखे, तो भाई उसकी रिवीजन भी बढ़िया हो जाए, और जो नहीं भी आता था कुछ नया सीखने को मिले और आ भी जाए, काफी सारा समझ में आए। नेक्स्ट है रूल नंबर थर्टी। रूल नंबर थर्टी क्या कहता है, देखो कंपेरेटिवली रिलेटिवली, जब भी आपको दो वर्ड दिख जाए कंपेरेटिवली और रिलेटिवली, तो हमेशा ध्यान रखना है कि इन दोनों के साथ, इन दोनों के साथ हमेशा positive degree of adjective use होगा। हमेशा क्या यूज होगा, पॉजिटिव डिग्री यूज होगी, ठीक है। इन दोनों के साथ हमेशा पॉजिटिव डिग्री यूज होती है। जैसे मैं बोलूं the weather is comparatively, the weather is comparatively, जैसे कंपेरेटिवली आया, ठीक है, जैसे कंपेरेटिव तो खुद ही कंपेरेटिव बता रहा है कि भैया उससे कंपैरिजन में ऐसे बात हो रही होगी, तो कंपेरेटिव डिग्री के साथ आपको क्या लगाना है, कंपेरेटिवली के साथ आपको क्या लगाना है, आपको लगाना है पॉजिटिव डिग्री, तो हॉटर नहीं खाली होगा hot. The weather is comparatively hot today. Next है the photograph, the photograph was comparatively better than that which he had kept in his purse. तो भैया फोटोग्राफ का कंपैरिजन किसी एक ऐसी फोटोग्राफ से चल रहा है, ठीक है, जो वो अपनी पर्स में रखता था, कंपैरिजन चल ही रहा है। अरे भैया जब कंपेरेटिवली लगा के आप कंपैरिजन की बात ही कर रहे हो तो इसके साथ कंपेरेटिव डिग्री क्यों दे रहे हो, इसके साथ तो आपको पॉजिटिव डिग्री देनी चाहिए, तो गुड हो जाएगा, गुड, ठीक है, क्योंकि गुड बेटर बेस्ट होता है, ठीक है ना। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। वेदर और रिलेटिवली कहीं भी दिख जाए तो पॉजिटिव डिग्री यूज करना ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अभी हमने क्या करा, अभी हमने ये 28 तक तो हो गए थे, ट्वेंटी नाइन्थ कर लिया है, 30 कर लिया है। नेक्स्ट देखते हैं हम 31। आओ कुछ और चीजें भी मैं आपको समझाता हूँ। 10 से प-, प-, 12 मिनट की वीडियो में काफी कुछ आपको सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है difference between farther and further. कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं फार्दर और फर्दर को लेके, तो वो देखते हैं, ठीक है। देखो एक तो होता है farther, F A R T H E R. इस फार्दर का मतलब होता है दूरी, डिस्टेंस। क्या होता है? दूरी। जैसे कि आप बोलो farther means at a great distance, भाई बहुत दूर। तो जैसा कि मैं आपको बोलूं कि भैया मेरे घर से स्कूल इतनी दूर है, ठीक है ना, तो मैं बोल सकता हूँ my school is farther than my house, ठीक है ना। ऐसे करके मतलब एग्जाम्पल बना के दिखा रहा हूँ। जैसे कि देखो लिखा हुआ है यहाँ पर Delhi is farther from Patna than Kolkata, क्योंकि फार्दर का मतलब क्या है, दूरी पे, डिस्टेंस बता रहा है, कंपेरेटिव डिग्री है, ध्यान रखना, ठीक है। एक और होता है जिससे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं फार्दर और फर्दर में। फर्दर का मतलब है इन एडिशन टू, भैया इसके अलावा और आप क्या कर रहे हो, ठीक है ना। जैसे आप बोल रहे हो मैंने आपको वो क्या है के 100 क्वेश्चन करा दिया, अब फर्दर मैं आपको कल कराऊंगा, मतलब इससे आगे का और questions in addition to, basically in addition to. I gave, I have given you a lot, I don't want to give you any further. मैंने वैसे आपको बहुत दे दिया है, ठीक है, बहुत दिया है, अब मैं I don't want to give you anything further, अब मैं आगे कुछ नहीं देना चाहता, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखना farther, F A R, far मतलब दूरी, दूर, तो फार्दर में टी एच ई आर लगा, फार्दर मतलब डिस्टेंस दिखाता है और ये फर्दर मतलब आगे का, ठीक है ना। और कुछ और additional, additional, in addition to या डाल रहा हो कुछ ना कुछ एडिशनल, एडिशनल। जैसे मैं बोलूं फर्दर, फर्दर फंड कब आएगा भैया, आगे का और फंड कब आएगा, फंड दे दो, हमारा गुजारा नहीं चल रहा, तो ऐसे ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्या, देखो I did not receive any farther order. अब ये बताओ, आप बताओ, देखो मैंने आपके लिए क्वेश्चन भी डाल रखा है। फार्दर का मतलब डिस्टेंस, फर्दर का मतलब इन एडिशन टू। अब आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, कमेंट में बताना क्या आंसर होगा इसका, ठीक है।
लास्ट एंड लेटेस्ट, अब देख लो एक होता है आपका लास्ट और एक होता है लेटेस्ट, एकदम लेटेस्ट। लास्ट मतलब सबसे आखिरी, जैसे कि मैं बोलूं क्लासरूम में राहुल सबसे लास्ट था जो आया, ठीक है ना, सारे बच्चे आ गए, सबके आने के बाद जो आखिरी में आया वो लास्ट हुआ, मतलब आफ्टर ऑल अदर्स। जैसे the last ruler of Mughal empire was Bahadur Shah Zafar, ये क्वेश्चन भी आ जाता है, ध्यान रखना, ठीक है, पेपर में हिस्ट्री का। नेक्स्ट है लेटेस्ट, जैसे मैं बोलूं लेटेस्ट सॉन्ग की यार मुझे प्लेलिस्ट दो, लेटेस्ट विनय सर की कौन सी वीडियो आई है Vinay Kaksha में, ठीक है। वैसे Vinay Kaksha को कोई देख नहीं रहा तब भी हम कोशिश कर रहे हैं। देखो आप बोलते हो ना सर धीरे धीरे वीडियो क्यों आ रही है, देखो यार कोशिश कर रहे हैं करने की, अच्छा मोटिवेटेड होके करते हैं, फिर वीडियोस में ज़्यादा थोड़ा नहीं जाती है ना तो हम भी थोड़े से डिमोटिवेट हो जाते हैं, है इंसान ही इसलिए, ठीक है। बाकी देखो लेटेस्ट का मतलब क्या है, एकदम रिसेंट, न्यूएस्ट, ठीक है। जैसे आपने सुना होगा लेटेस्ट बाय, मतलब एकदम रिसेंटली, लेटेस्टली, एकदम लेटेस्ट मतलब अभी करंट में क्या चल रहा है। जैसे वो बोल रहा है what is the latest score, अब लास्ट स्कोर तो बोलेगा नहीं कि तुम्हारा लास्ट स्कोर क्या था, कह रहा लेटेस्ट स्कोर मतलब अभी का प्रेजेंट का स्कोर क्या था, अभी जो रिसेंट मॉक में स्कोर आया वो क्या था। तो लेटेस्ट मतलब एकदम न्यूएस्ट और लास्ट मतलब आखिरी का, ठीक है। फिर आता है आपका लेटर और लेटर, इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, L A T E R, L A double T R. देखो मैं आपको समझा देता हूँ, इस लेटर का मतलब होता है बाद में, बाद में, और इस L A double T E R का मतलब होता है बाद वाला, बाद वाला, सेकंड वाला। क्या होता है, सेकंड वाला। अब देखो समझो कैसे, जैसे मैं बोलूं later, at some time after a given time, जैसे मैं बोलूं भाई आ, मैं तुम्हें ना थोड़ी, अभी जो तुमने दस बजे का टाइम दिया मैं उसके बाद फोन करता हूं, मैं थोड़ी देर में फोन करता हूं तुम्हें, I will call you later. Later मतलब बाद में, बाद में, ध्यान रखना टाइम को दिखा रहा है वो, ठीक है। लेटर, लेटर मतलब होता है दो बंदे हैं, जैसे मैं बोलूं राम एंड श्याम, राम एंड श्याम, फिर मैं बोलूं the latter one, the latter one, L A double T है, the latter one is intelligent. अब इसका मतलब क्या है समझो, मैंने बोला राम और श्याम है, दो बंदों की बात हो रही थी, राम एंड श्याम। जैसे मैं बोलूं Ram and Shyam are coming, पूरा सेंटेंस कंप्लीट हो गया भाई, राम और श्याम दोनों आ रहे हैं, प्लूरल सब्जेक्ट बना, आर आ गया, कमिंग आ रहे हैं, ठीक है ना, are coming to the party, खत्म। फिर हम बोलो द लेटर वन, अभी बना रहा हूं ना समझो, the latter one, L A double T E है, तो लेटर का मतलब है बाद वाला, the latter one is intelligent. तो किसकी बात हो रही है, इनमें से बाद वाला कौन है, ये पहले वाला है, बाद वाला, तो श्याम की बात हो रही है, मतलब बाद वाला। अब देखो कैसे, the latter part of the movie was boring. भाई मूवी जब आप देखते हो, ये मूवी है, ठीक है, तो इस मूवी के दो पार्ट होते हैं, एक पहला इंटरवल वाला, इंटरवल से पहले वाला, और एक इंटरवल के बाद वाला दूसरा। तो वो कह रहा है द लेटर पार्ट मतलब दूसरा जो पार्ट था, पहले पार्ट तक इंटरवल तक तो मजेदार थी, दूसरे पार्ट में बहुत ज्यादा बोरिंग हो गई, ठीक है, दूसरा पार्ट बोरिंग था। तो ये हमने कितने कर लिए मेरे भाई, देखो ज्यादा नहीं, तीन ही करें अभी हमने, मगर मेन मेन देख लिए twenty nine, thirty, thirty one. Next video में आपकी कल ही डाल दूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो थर्टी वन हमारे हो गए हैं, ठीक है, तो अभी हमारे 31 हो चुके हैं और एक, एक और छूट रहा है। हाँ, नियरेस्ट और नेक्स्ट भी देख लो। देखो नियरेस्ट मतलब होता है with in a short distance. जैसे मैं बोलूं कि भाई मंदिर, ठीक है, अ, मेरे, अ, मेरे पास में यहाँ पे, मेरे आसपास यहाँ पे सबसे नियरेस्ट मंदिर कौन सा है जो बिल्कुल शॉर्ट डिस्टेंस में हो। जैसे यहाँ पे दे रखा है which is the nearest school, भैया नियरेस्ट कौन सा स्कूल है, सबसे पास में स्कूल कौन सा है यहाँ पे, ठीक है ना। अब मैं बोलूं नेक्स्ट, नेक्स्ट मतलब होता है इमीडिएटली, इमीडिएटली, अ, नेक्स्ट होता है आपका इमीडिएटली एडजेसेंट, मतलब ठीक आगे, ठीक आगे वाला, ठीक साथ वाला, ठीक आगे वाला। जैसे मैं बोलूं अ, भाई स्कूल कहाँ पर है, ठीक है, तो मैं बोलूं the school is next to my house, मेरे घर से ठीक आगे वाला, ठीक है ना, इमीडिएटली एडजेसेंट मतलब ठीक आगे वाला। जैसे यहाँ पे बोल रखा है the school is in the next building, next मतलब ठीक आगे वाला होता नहीं। नेक्स्ट कौन सा है, जैसे आप लाइन से आ रहे हो तो कह रहा है पहला ये, नेक्स्ट कौन है, दूसरा ये आया, तीसरा ये आया, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे देखो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, आप बोलो नेक्स्ट स्लाइड कौन सी है, ठीक आगे वाली ये, नेक्स्ट स्लाइड कौन सी है, ठीक आगे वाली है। तो बेसिक था, मगर यहाँ पर दिक्कत हो जाती है, ठीक है। अब आगे हम 32 से देखेंगे जब हम आपको कंपाउंड नाउन्स वगैरह कराएंगे। 31 तक हमने यहाँ पे करा दिया। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना, थोड़ा शेयर कर दो, कम से कम 100 व्यूज तो आ जाए एक वीडियो में। आप देखो 70 तक आ रहे हैं, इसलिए मैं बोल देता हूँ शेयर भी कर दो। बाकी भाई, अ, वीडियो कैसी लगी बताना जरूर, और इस क्वेश्चन का आंसर देना। बड़ा छोटा सा क्वेश्चन है, बकवास सा, मगर आप दो, क्योंकि कोई क्वेश्चन बकवास नहीं होता, बस कह रहे हैं हम, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.
तो आपके लिए लास्ट में जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो हमारी जो ऐप है वो लॉन्च हो गई है VINAY KAKSHA नाम से, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड वाले, जो एंड्रॉयड बच्चे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं वो प्ले स्टोर पे जाके VINAY KAKSHA लिखेंगे तो आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, ठीक है ना। आप आईओएस वाले के लिए मैंने नीचे एक लिंक डाल दिया आईओएस वालों के लिए, तो वो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में जैसे आप VINAY KAKSHA लिखोगे तो ये आपका ऐसा स्क्रीन खुलेगा, आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। इसके बाद आप आ जाएंगे इस इंटरफेस में, ठीक है। जैसे आपके आगे ये इंटरफेस स्टार्ट होगा तो अगर ऐसा आपको कोर्स दिख जाएगा इंटरफेस खोलने के बाद, अगर नहीं दिखे तो आप नीचे स्टोर पे क्लिक कर लेना, फिर आपको एक कोर्स दिखाई दे जाएगा, ठीक है। ये कोर्स मेरे भाई आपका SSC, CGL, CGL mains, CPO, CDS, NDA, ठीक है, CHSL, MTS, जितने भी एसएससी के एग्जाम है मेरे भाई, DSSSB वालों को बहुत अच्छे से कवर करेगा। DSSSB, PGT, PRT, जितने भी आपके एग्जाम है, KVS आ रहा है, TGT है, जितने भी आपके टीचिंग के एग्जाम है उनको english का मैंने एक ऐसा कोर्स बनाया है जिसमें टोटल 55 से 60 वीडियोस रहेंगी, ठीक है। अभी इसमें आपको फोर्टी वीडियो शो होगी, क्योंकि अभी कोर्स में मैं लाइव भी लूँगा, पांच सेशन मेरे साथ आप लाइव भी लोगे इसमें, ठीक है। और अभी भी मैं इसमें वीडियोस ऐड ऑन करता जा रहा हूँ, तो आप पढ़ते जाएंगे। जो भी आपको डाउट लगेगा, जो बच्चा इस कोर्स को लेगा वो मेरे से इस नंबर पे क्या करेगा, व्हाट्सएप पे अपने मेरे भाई डाउट्स भेजेगा, मैं उनको हाथों हाथ बता दूंगा। मैं आपको पूरा एग्जाम के लिए गाइड करूंगा, चाहे वो कोई सा भी आपका एग्जाम हो, सीजीएल हो, कुछ भी होगा, जो ये कोर्स लेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मेरे भाई, इस कोर्स की वैल्यू आपको ट्रिपल नाइन दिख रही होगी, तो ट्रिपल नाइन इसकी वैल्यू नहीं है। वैसे कोर्स की वैल्यू मैंने ट्रिपल नाइन लगा रखी है, मगर अभी फर्स्ट हमारे दो सौ बच्चों के लिए मैंने डिस्काउंट ले रखा है, तो आपका जो कोर्स है तो टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा आपका। तो ये सेवन नाइन नाइन में, मात्र सेवन नाइन नाइन में आपको पड़ेगा, ठीक है। तो जिसको लेना हो वो ले सकता है। बाकी अपना यूट्यूब की वीडियोस आती रहेंगी, मैराथन्स आती रहेंगी, ठीक है, तो करते रहे। English Grammar के लिए बहुत बच्चे बोलते थे कि सर कैसे करें, बहुत दिक्कत आती है, तो उनके लिए मैंने कोर्स निकाल दिया, ठीक है। तो जल्दी आपका वोकैब का कोर्स भी आएगा, ये पेड कोर्स है, टेंशन मत लेना। यूट्यूब पे भी प्रॉपर क्लासेस होंगी। जिनको बेसिक में दिक्कत है, जो मीडिएटर लेवल में पहुंच गए हैं, जिनको नहीं समझ में आता हम कैसे तैयारी करें, ये उनके लिए कोर्स रहेगा, जिसमें आपकी पूरी इंग्लिश, सारी पार्ट ऑफ स्पीच, जितना भी आपकी पार्ट ऑफ स्पीच है, देखो इसमें आपका जितनी पार्ट ऑफ स्पीच है, आपकी नाउन से लेकर एडवर्ब तक, preposition, fix preposition, syntax, clauses किसे कहते हैं, बेसिक सारी चीज़ें आपकी कवर हो रही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो गाइस अब मैं चलता हूँ, रेगुलर आपकी वीडियोस तो आती रहेगी यूट्यूब पे, ठीक है। किसी को कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, और मेरे से आपकी बात करवा देंगे, जो भी उठाएगा वो मेरे से आपकी बात कराई देगा, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.